सो, ये मैंने सेंटेंस लिखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। You have to speak English to express. अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करने के लिए कोई चीज़ है कि फॉर एग्जांपल मुझे वो पेन वहाँ से दे दो, इसको आप हिंदी में भी बोल सकते हैं और इंग्लिश में भी बोल सकते हैं। तो जैसे आप हिंदी में बोलते हैं कि मुझे वो पेन वहाँ से दे दो, सो एक भाषा हुई ना कम्युनिकेट करने के लिए, वैसे ही ये अंग्रेजी भाषा है, उससे ज़्यादा ये कुछ नहीं है। कोई ये स्टेटस सिंबल नहीं है कि जिसको इंग्लिश आती है उन्हीं का स्टेटस होता है। इन सब नोशन से आप लोग प्लीज़ बाहर आ जाइए। दूसरा मैंने लिखा है, जब भी आप इंग्लिश बोलेंगे तो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के साथ बोलेंगे, वॉज नहीं बोलेंगे, वॉज बोलेंगे। ज और ज में ध्यान रखेंगे, श और स में ध्यान रखेंगे। Third point does not apply to everyone. Having said that, it just applies to a fewer section of the society कि जब वो बात करते हैं, जहाँ से वो बिलोंग करते हैं, वो उन, उनकी अंग्रेजी पे वो इन्फ्लुएंस डालता है। सो, ये आप लोगों को PRACTICE करने से आएगा, अपनी मदर टंग इन्फ्लुएंस इंग्लिश पे आने नहीं देना है। जो फोर्थ है वो है यूज़ ऑफ करेक्ट वर्ड्स। आप लोगों को पता होना चाहिए कि जब आप इंग्लिश बोलोगे तो आपको कहाँ पे कहाँ पे लिसन बोलना है, लिसन टू मी, कहाँ पे हियर बोलना है, कहाँ पे टेल बोलना है, टेल मी, कहाँ पे बोलना है स्पीक टू मी, कहाँ पे स्पीक लगाना है, कहाँ पे बोलना है सी this, कहाँ पे बोलना है I am watching this, कहाँ पे आपको बोलना है स्टेयर, कहाँ पे आपको बोलना है ग्लैंस, कहाँ पे आपको लगाना है बिटवीन, कहाँ पे आपको लगाना है अमंग। सो ये जो मैंने कुछ लिखे हैं इसमें मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता नहीं है कि कहाँ पे लुक लगाएं, सी लगाएं, वॉच लगाएं, ग्लैंस लगाएं। सो ये मैं आप लोगों को समझा दूंगी। दूस फिफ्थ पॉइंट है कि जो आपकी स्पीड है स्पीच की, जब आप इंग्लिश बोलोगे तो आप, आप, आप ऐसे भी नहीं बोलोगे I am going, एकदम बहुत फास्ट भी नहीं बोलना है और बहुत स्लो भी नहीं बोलना है। जैसे I am going, भाई दुनिया चली गई, जो सुन रहा था वो तो कब का चला गया, आप अभी तक एम पे ही लटके हो, तो ऐसा भी नहीं करना है। एक प्रॉपर आपको स्पीड ऑफ, एक ऑप्टिमम लेवल की स्पीड ऑफ स्पीच आप लोगों को रखनी है और फिर अपना मैसेज कॉन्वे करना है सामने वाले बंदे को। जो सिक्स्थ पॉइंट मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए लिखा है वो है प्रॉपर इंटोनेशन। अभी इंटोनेशन का मतलब क्या होता है? इंटोनेशन का मतलब होता है the rise and the fall of our voice. हम जो जिस टोन में हम बात करते हैं हिंदी में, जैसे कि हम कोई आश्चर्यचकित कोई बात सुनते हैं या दर्शाते हैं तो हमारी आंखें ऐसे इतनी बड़ी हो जाती हैं और हम ऐसे करके देखने लग जाते हैं। इन the same way अपने आप को एक्सप्रेस करना है इंग्लिश में उसी तरीके से जैसे आप अपने आप को हिंदी में एक्सप्रेस करते हो। For example, oh my God I can't believe this. अब इसको ऐसे नहीं बोला oh my God I can't believe this, कोई फीलिंग ही नहीं है, कोई एक्सप्रेशन ही नहीं है और सामने वाला बंदा जो आपको सुन रहा है उसको सुनने में मज़ा ही नहीं आ रहा है। तो अगर आपको इसको बोलना है तो आप कैसे बोलोगे, oh my God I can't believe this, ऐसे करके बोलना है।
ओवर एक्टिंग भी कर लेनी है मेरी तरह, <laughs> कोई बात नहीं, चलेगा। सो, ये इंटोनेशन मैंने आपको बताया, the rise and the fall of your voice, कहाँ पे आपको एकदम जोश के साथ बोलना है, कहाँ पे बिल्कुल ऐसे एकदम धीरे हो जाना है, कहाँ पे नॉर्मल बोलना है, कहाँ पे एनर्जी के साथ बोलना है, ये आप लोगों को सीखना है। और सीखेंगे कैसे? PRACTICE से। और जो लास्ट मैंने लिखा है, आप लोग जब भी इंग्लिश में बात करेंगे आपका एक आई कांटेक्ट होना चाहिए, ऐसे ऐसे देख के बात नहीं करनी है, सामने वाले बंदे की, बंदा या बंदी की आंखों में देख के बात करनी है, लेकिन उनसे प्यार नहीं कर लेना है, सिर्फ आंखों में देख के बात करनी है और इंग्लिश बोलना है। सो प्रॉपर आई कांटेक्ट और जो आपका बॉडी लैंग्वेज होना चाहिए वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट होना चाहिए। गलत भी बोल रहे हो कोई बात नहीं, बी कॉन्फिडेंट, क्योंकि ये जो कॉन्फिडेंस है ना, ये हम लोगों को औरों लोगों से अलग बनाती है। सो प्रॉपर आपका एक आई कांटेक्ट होना चाहिए, सामने वाले बंदे की आंखों में देख के आपको बात करनी है, इधर उधर नहीं देखना है। अगर वो इधर उधर देख रहा है उसको देखने दीजिए, आपको उसकी आंखों में देखना है और बॉडी लैंग्वेज को कॉन्फिडेंस के साथ अपने आप को सामने वाले के सामने प्रेजेंट करना है। खड़े रहना है तो ऐसे खड़े रहना है, ऐसे नहीं रहना है, ऐसे रहना है। जब बैठना है तो अच्छे से बैठना है। ऐसे मैंने काफ़ी लोगों को ऐसे बैठते हुए देखा, ये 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 कौन सा तरीका होता है बैठने का, मुझे तो नहीं समझ में आया। ऐसे ऐसे करके बैठते हुए काफ़ी सारे लोगों को देखना है, देखा है मैंने। सो ये कुछ सेवन पॉइंट्स थे जो मैंने लिखे थे जो बहुत मैंडेटरी हैं स्पोकन इंग्लिश में। फटाफट रिपीट कर देती हूँ। You have to speak English to express and communicate. किसी को इम्प्रेस करने के लिए इंग्लिश नहीं बोलनी है, खुद इंग्लिश सीखनी है ताकि जीवन में आगे बढ़ सके। इंग्लिश की वजह से कभी लाइफ में हम पीछे ना रह पाए, कोई जॉब हमसे ना मिस हो पाए क्योंकि हमने हमें इंग्लिश नहीं आती थी, इसीलिए सिर्फ इंग्लिश सीखनी है। करेक्ट प्रोनाउंसिएशन होना चाहिए, अपना एम टी I issue ठीक करिए, करेक्ट वर्ड्स का इस्तेमाल करिए, कहाँ पे टेल लगाना है, स्पीक लगाना है, बिटवीन लगाना है, अमंग लगाना है, जो एक ऑप्टिमम लेवल की स्पीड होनी चाहिए आपकी, प्रॉपर इंटोनेशन होनी चाहिए, rise and fall of your voice. कैसे? Rise and fall of your voice. देखा मैंने कैसे बोला, राइज एंड फॉल। सो ऐसी आपको एक इंटोनेशन होनी चाहिए आपकी, और एक प्रॉपर आई कांटेक्ट और बॉडी लैंग्वेज कैसे होनी चाहिए, कॉन्फिडेंट होनी चाहिए। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.